देखो nios में result आने के कितने दिन बाद आप लोग की Original Marksheet और ओरिजिनल जो सर्टिफिकेट होती है वो nios से मिलती है, इस पर हम बात कर लेते हैं, क्योंकि इस पर सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है स्टूडेंट्स के थ्रू। तो देखो result जैसे कि अभी जो आप लोग का अप्रैल मई 2023 का जो एग्ज़ाम हुआ है उसका result आने वाला है और काफ़ी स्टूडेंट्स जो है यहाँ पर अपने Original Marksheet को लेकर और original certificate को लेकर कंफ्यूज है कि वो result के कितने दिन बाद मिलेगा और कैसे मिलेगा, और अगर किसी स्टूडेंट्स को अर्जेंटली चाहिए तो वो कैसे ले सकते हैं। इन सारी चीज़ों को यहाँ पर हम कवर करने वाले हैं। तो चलिए एक एक करके यहाँ पे हम शुरू करते हैं। तो देखो result आने के कितने दिन बाद आप लोग का Original Marksheet मिलेगा जो कि nios आपको भेजेगी, और जो original certificate वो आपको कब तक मिलेगा nios से result आने के बाद, इस पर हम बात कर लेते हैं। तो देखो result आने के दो महीने बाद आप लोग की Original Marksheet जो है लगभग दो महीने का समय लेती है nios Original Marksheet आप लोग की प्रिंट करने में। और जो original certificate है जैसे कि प्रोविजनल सर्टिफिकेट और माइग्रेशन सर्टिफिकेट, पासिंग सर्टिफिकेट अब नहीं मिलता है, पासिंग सर्टिफिकेट और marksheet जो है आप लोग का कंबाइंड हो चुका है और वो बन चुका है marksheet कम पासिंग सर्टिफिकेट, ठीक है। तो Original Marksheet जो है और जो original certificate है जो nios से आपको मिलती है वो result आने के दो महीने बाद आप लोग का मिलना शुरू होता है, यानी कि दो महीना ले लेती है nios आप लोग की Original Marksheet को प्रिंट करने में और उसकी डिस्ट्रीब्यूशन करने में, ठीक है। तो यहाँ पर एक चीज़ और जान लो कि आप लोग की जो nios से Original Marksheet और original certificate आएगा दो महीने बाद, वो कैसे आएगा। तो देखो जो सबसे पहले nios आप लोग का Original Marksheet और original certificate जो दो महीने बाद भेजती है वो सबसे पहले आपको बाई पोस्ट भेजती है। जो भी आपने nios में admission में admission के टाइम एड्रेस दिया होगा उसी एड्रेस पर आप लोग को nios जो है सबसे पहले बाई पोस्ट आपका Original Marksheet result आने के दो महीने बाद Original Marksheet और ओरिजिनल जो सर्टिफिकेट्स है वो आपको भेजती है आपके घर पर, ठीक है। आपके घर पे का मतलब है कि जो आपने nios में यहाँ पर रजिस्ट्रेशन के टाइम आपने एड्रेस दे रखा है उसी एड्रेस पर nios आपको सबसे पहले result आने के दो महीने बाद आप लोग का Original Marksheet और original certificate by post postman के थ्रू आपके घर पर भेजती है, ठीक है। और बाई चांस देखो अगर आपका एड्रेस यहाँ पे गलत होता है तो उस केस में आप लोग एड्रेस भी करेक्शन के लिए अप्लाई कर सकते हो। और आपको ये एग्ज़ाम से पहले यानी कि Original Marksheet आने से पहले, result के आने से पहले आप लोग को कर लेना है, क्योंकि इसको अप्रूवल मिलने में टाइम लगता है और जब तक आप लोग का अप्रूवल नहीं मिलेगा तब तक आप लोग का जो रजिस्ट्रेशन है यानी कि जो आप लोग यहाँ पर एड्रेस चेंज करवाना चाहते हो वो चेंज नहीं होगा, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है कि result आने के दो महीने बाद आप लोग की Original Marksheet का डिस्ट्रीब्यूशन जो है nios अपने रीजनल सेंटर से शुरू करती है और सबसे पहले जो है आप लोग के एड्रेस पर वो भेजती है, ठीक है। सबसे पहले आपको वो एड्रेस पर भेजती है, चाहे आप दसवीं क्लास के स्टूडेंट्स हो, चाहे आप बारहवीं क्लास के स्टूडेंट्स हो, सबसे पहले आप लोग को वो आपके एड्रेस पर भेजेगी। उसके बाद क्या होगा, तो बाई चांस देखो अगर आपका एड्रेस अभी जो यहाँ पर एंटर कर रखा है आपने, यानी कि रजिस्ट्रेशन के टाइम जो आपने nios में एड्रेस दिया था वो एड्रेस पर अभी आप नहीं रहते हो, तो उस केस में क्या होगा, आप लोग की जो Original Marksheet है जो कि डाकिया लेके जाएगा वो आप वापस से लेके nios को सबमिट करवा देगा। बाई चांस अगर आप देखो मिलोगे नहीं वहाँ पे, तो nios क्या करेगी, डाकिया क्या करेगा आपका एरिया का, वो आप वापस ले जाएगा marksheet को और आपके रीजनल सेंटर धर देगा। अब रीजनल सेंटर वाले क्या करेंगे, तो रीजनल सेंटर वाले करेंगे आप लोग के स्टडी सेंटर वालों को फ़ोन और उनको marksheet आप लोग का हैंड ओवर कर देंगे, ठीक है। ये रियल मेथड आपको बता रहा हूँ, इस तरीके से आप लोग की marksheet घूमती है और आपके पास पहुँचती है, ठीक है। तो अगर आपके घर पर नहीं पहुँचा तो उस केस में क्या होगा, उस केस में आप लोग का जो marksheet है और जो Original certificates है वो आपके रीजनल सेंटर वाले आपके स्टडी सेंटर वालों को देंगे और उनसे बोलेंगे कि जो स्टूडेंट्स आएंगे आपके पास उनको ये Original Marksheet और Original certificate उनको प्रोवाइड कर देना, ठीक है। और बाई चांस देखो अगर आपका स्टडी सेंटर बहुत दूर है, जैसे कि मान लो कि आप लोग का स्टडी सेंटर 200-300 किलोमीटर दूर है, तो उस केस में क्या होगा कि रीजनल सेंटर वाले अपने पास ही आप अपनी marksheet को रखेंगे और आपको रीजनल सेंटर जाकर ही अपना Original Marksheet और Original certificate लेना होगा।